आगनी रखोंगी रूप और पसंद के किसे से प्रेमिस बताओ की बताया रानी रूप बती बहुत बिमार थी और उनके महल के सामने एक पेड़ था उस पेड़ पे एक चिड़े और चिड़िया का गोजला था रानी सामने से देख रही थी एक दिन उस चिड़े की चिड़िया मर जाती है जो चिड़िया मर जाती है उसके दो बच्चे थे चिड़ा दूसरी साधी करके दूसरी चिड़िया को गर में ली आया और जब दूसरी चिड़िया आई तो बच्चों को चोच मार के घुसले से नीचे गिरा दिये दोनों बच्चे घायल कर दिये उधर रानी ने सोचा कि जो हासा आज मैंने दिन में देखा है अगर यही हासा तेरे बच्चों के साथ हो गया तो तेरे बच्चे तो किसी को मुझ दिखाने के नायक नहीं रहेंगे राजा खड़क सिंग को अपने महलों में बुलाया और कहने लगी माराज आप अच्छी तरह जानते हूँ कि मैं काफी समय से बिमार चल रही हूँ पता नहीं कि कब मैं इस दुनिया को छोड़ कर चली जाओ मैं तो आप से हाथ जोड़कर यही कहना चाती हूँ माराज कि आज दिन में मैंने एक हासा देखा वो हासा मेरे बच्चों के साथ ना हो जाए क्या बताती है राजा खड़क सिंग को रानी रूप बती आए इस रागनी के मतल से और न्यों क्याने लगी रानी बोली एक चड़ी के दो बच्चे थे वो साक दूसरी ने मार दिये मैं मर गीते मेरे बच्चों ने मत ना दुख भारतार दिये मत ना दुख भारतार दिये एक चड़ी के दो बच्चे थे एक चड़ी के दो बच्चे थे वो साक दूसरी ने मार दिये मैं मर गीते मेरे बच्चों ने मत ना दुख भारतार दिये मत ना दुख भारतार दिये है महराज ये बात मैं आपसे इसलिए कह रहे हूँ क्योंकि आज मैंने दिन में कुछ देखा क्या देखा अपनी आखों से क्या समझा लागी वुला है रे एक छिडे की छिडिया मर गी दूजी लाया प्याह के देख के बच्चे आग लाग गी बैठ गई गम खाते चिडा बहर ने चला गया उस चिडियाने समझाते उस पापन ने दोनों बच्चे तले गेर दिये मेरे चोच मार के घायल कर दिये चिडियाने चला गुजार दिये मेरे बच्चो दे मतना दुख परतार दिये मतना दुख परतार दिये बच्चो अबचाँ अबच्चो एख अग्चो आई लुख परतार दिये मतना अबच्चो एग्चो आई और इस रूप बसंद के किस्से की रागने पे खुश्यों कर आदरनिये वीर पाल राव जी राव इस्टार म्यूजीक कंपणी की तरफ से सोरपिका प्रश्कार दिया जाता है तह दिल से दनेमाद करती हूँ दूसरी लाइनों में न्यूग कैन लगी महराज आपके दो बेटे दिये हैं बगवान में अरे आपको और क्या चाहिए अगर मैं मरगी मेरे मरने के बाद दूसरी साधी मत करना माराज अपने बच्चों के लाड़ करना और उनको मां की कमी कभी महसूस मत होने देना क्या क्यति है रानी मेर में मर गीते मेरे प्यामत में मर गीते मेरे प्यामत दूजा प्याह कर वह ये चाहे सुरग की हूर में नहमत सोग दूसरी लगे दो बेटे तेरे दिये रामने और तने के चलिए रूप वसंत की जोडी ने मेरे साजन मत कम करिये रे साजन मत कम करिये खेरे खिला पिला और उड़ा पहरा के खिला पिला और उड़ा पहरा के अट पिता जसा जार दिये मेरे मर गीते मेरे बच्चों ने मतरा दुख मरतार दिये अत्रा दुख मरतार दिये ओ ला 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 ओ ला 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 लाला लाला कि अगर किसी बच्चो की मा मर जाए तो वो बच्चे बिना मा के ऐसे ही बिरान हो जाते हैं लेकिन अगर आप मुझे याद करना चाहोगे तो मेरी आप से यही पराथना है कि मेरे बच्चो को कभी दुख मत देना महराज क्या कहती है कि बिना माता के बच्चे कैसे इस दुनिया में फिरते हैं क्या लिखा हे रे बिन माता के बालक पिया बिन माता के बालक पिया गौडा के मफिर्या करे कोई मार दे कोई दमका दे हीना दे भी धर्या करे नो क्रोड के लाल रेत में बिन जोहरी के जर्या करे दर दर हंडे बीक मांगते जुटे कुटे जर्या करे कुटे कुटे जर्या करे दर मरी हुई ने याद करे ला छाती भुच्च आर दिये रेत गीते मेरे बच्च ने मत ना दुख परतार दिये हैं मत ना दुख मरतार दिये हे महराज जितना मेरे अंदर विवेक्था जितनी मेरे अंदर विवेक्थी थी उत्रा मैंने आपको समझाया आगे आपकी मर्जी है माराज कि आपको क्या करना है क्या नहीं राणी का अंतिम समय आ गया प्रेमिस रोताओ और राजा को समझाते समझाते पैर पसार देती है क्या लेखा पंडित माहे रांजीने ओ भाई हेरे तन मने धनते समझा चाली तन मने धनते समझा चाली जानू तेरी ता सीर पिया मेरी करनी मेरे आगे आगे तेरी तक दिर पिया दुखियारी बन रोउसु मेरे नैना पर जनीर पिया लखमी चन मेरी बात मान ले आग्या वक्त आखीर पिया सीरी मांगे राम दे इतनी कहते राम दे इतनी कहते राणी ने पेर पसार दिये मैं मर भी ते मेरे बच्चों ने पतना दुख बरतार दिये पतना दुख बरतार दिये घर एक छिड़ी के दो बच्चे थे सब दूसरी ने मार दिये मैं मर गी ते मेरे बच्चों ने पतना दुख बरतार दिये पतना दुख बरतार दिये